Hi friends, welcome to mydvija. आज के वीडियो में शेयर करने वाली ये 10 चीजें breastfeeding mother ने कभी भी नहीं खानी चाहिए। याद रखो ऑल ऑफ यू, ये क्वेश्चन बहुत बार आता है, माँ के खाने का एक्चुअली बच्चे के ऊपर क्या असर होता है या मिल्क के क्वालिटी के ऊपर क्या असर होता है। सच्चाई यह है कि अगर माँ खाने पीने में गड़बड़ करती है तो काफ़ी हद तक उसका असर माँ के ऊपर होता है और बच्चे के ऊपर तो खैर बाद में हो जाता है। ऐसा कहीं पे भी लिखा नहीं गया है कि जो माँ बहुत ज़्यादा खाती है वो बहुत अच्छे से दूध प्रोड्यूस करती है, जो माँ बहुत सारी सफ़ेद चीज़ें खाती है वो सफ़ेद दूध प्रोड्यूस करती है, जो माँ एकदम ग्रैन्युलर पतला पतला करके खाती है वो पतला पतला दूध प्रोड्यूस करते हैं। तो ऐसे कई सारे मिथ्स हैं, इसीलिए आज हम लोग जानेंगे टॉप टेन चीज़ें जो breastfeeding mother ने कभी भी नहीं खानी चाहिए। फर्स्ट थिंग, स्पाइसी फूड। याद रखो all of you breastfeeding mothers, spicy food खाने से ये बात नहीं कि बच्चे का दूध तीखा हो जाएगा। स्पाइसी फूड खाने से आप लोगों का एसिडिटी शूट होने की पॉसिबिलिटी होती है। इसका मतलब ये नहीं कि आपको एकदम ब्लैंड खाना खाना है, बट यस, बिकॉज आपके रात के नींद का शेड्यूल अभी तक फिक्स नहीं है, थोड़ा सा अप डाउन चालू है, अगर इन सब के बीच में आप लोग स्पाइसी खाना खाते हो तो वो आपके एसिडिटी को शूट कर सकता है। इसीलिए आपको ध्यान रखना है, स्पाइसी खाना नहीं खाना है। दूसरा चीज, ओनली सीरियल बेस्ड खाना। ओनली सीरियल बेस्ड मतलब भाकरी, चपाती, चावल, इन चीज़ों को आप बहुत ज़्यादा ले रहे हो। कई सारे कल्चर में इसके साथ प्रोटीन दे देते हैं, बट वेजिटेबल्स, फ्रूट्स, इसका कोई अता पता ही नहीं है। इसीलिए सीरियल बेस्ड, बहुत ज़्यादा सीरियल बेस्ड खाना आपको नहीं खाना है, बिकॉज आपके हेल्थ के लिए आपको सब चीज़ों का ज़रूरत है। सिर्फ अगर चपाती, चावल, राइस ऐसी चीज़ें खाओगे तो वो आपकी रिकवरी को भी हैम्पर करेगा। तो एग्जैक्टली कैसे खाना खाना चाहिए, a very very simplified way अगर आप लोगों को बताऊं मैं, तो आप लोगों को प्रोटीन, फाइबर, वेजिटेबल, फ्रूट्स और पानी, इसके ऊपर सबसे ज़्यादा ध्यान देना है। सीरियल आपके प्लेट में सबसे लास्ट आइटम रहेगा जिसके ऊपर आप जाओगे। तो वेजिटेबल्स खाओ, पानी पियो, फ्रूट्स खाओ, वेजिटेबल्स खाओ, पानी पियो, फ्रूट्स खाओ। उसके साथ दूध के क्वालिटी के लिए हाई प्रोटीन खाना आपके लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसीलिए आपके डाइट में ऐसे प्रॉपर न्यूट्रिशनली बैलेंस्ड खाना होना चाहिए। थर्ड थिंग, इंस्टेंट फूड, जैसे मैगी है, आप इमीडिएटली लेके बस गैस पे रख के थोड़ा सा पानी ऐड करके अगर खा लोगे, नहीं। सी, आपके घर में अगर हेल्प अवेलेबल नहीं है, आप लोग फ्रेश कुकिंग नहीं कर सकते, फिर भी आपको इंस्टेंट फूड अवॉइड करना है, बिकॉज इंस्टेंट फूड में ऐसी बहुत सारी चीज़ें डलती है, प्रिजर्वेटिव डलता है, जो आपके बॉडी में और थोड़ा इम्बैलेंस क्रिएट करेंगे, बिकॉज ऑलरेडी हार्मोन्स को लेके काफ़ी अप डाउन चल रहा है आपकी बॉडी में, तो उसको और अप डाउन में नहीं लेके जाना चाहिए।
Fourth thing, tinned food. Tinned food, ready to cook, ready to fry, ready to eat, ये जो चीज़ें हैं, tinned fruit juices, tinned soups, ये चीज़ें आप लोग को अवॉइड करनी है, बिकॉज अगेन टिंड चीज़ों में बहुत ज़्यादा प्रिजर्वेटिव्स होते हैं। भले ही हम लोग बोलते हैं कि खाने का डायरेक्ट इम्पैक्ट ब्रेस्ट फीडिंग पे या ब्रेस्ट मिल्क पे नहीं होता, बट अल्टीमेटली माँ जो खाती है उसी से ब्रेस्ट मिल्क बनता है। हेल्दी बैलेंस न्यूट्रिटिव खाना खाओगे तो वो आपके लिए कभी भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। फिफ्थ थिंग, कोई भी ऐसा चीज़ जिसमें बहुत ज़्यादा हाई क्वांटिटी में अल्कोहल इज इन्वॉल्व। सो भले आप कॉकटेल ले लो, आप लोग अल्कोहल बेस्ड अगर कोई डिश कोई डेजर्ट ले रहे हो तो आपको अवॉइड करना है। Alcohol is suppose to be having a direct effect on mother's breast milk, तो आप लोग को अल्कोहल किसी भी फॉर्म में अवॉइड करना है। Sixth one, too much milk. लोग इतना दूध पीते हैं बिकॉज पूरा कंसेप्ट यह है कि अगर ब्रेस्ट फीडिंग करने वाली माँ बहुत दूध पिएगी तो उसको बहुत सारा दूध आएगा, जहाँ पे रियलिटी वो नहीं है। इनफैक्ट अगर आप टू मच दूध पीते हो तो आपका कॉन्स्टिपेशन बढ़ेगा, टू मच दूध से आपको गैसेस हो सकते हैं, and genuinely speaking too much दूध से आपका बाकी का जो क्वांटिटी ऑफ न्यूट्रिशन आपके पेट में जाना चाहिए वो शायद से नहीं जाएगा। इसीलिए आपको ये चीज़ ध्यान में रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि milk can not be your food और milk must not be your food. So दूध आपको बहुत ज़्यादा प्रपोर्शन में रखना है आपकी डाइट में। यूजुअली हम लोग बोलते हैं 400 से 500 एम एल दूध बहुत हो जाता है। ग्रैन्युलर, पतला पतला, लिक्विड लिक्विड करके खाना मत खाओ। कई सारे कल्चर्स में ऐसा है कि अगर आप लोग पतला पतला लिक्विड लिक्विड करके खाना नहीं खाओगे तो लिक्विड लिक्विड दूध बाहर नहीं निकलेगा, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम एकदम वीक हो चुका है, तो आपको ऐसा ही खाना खाना चाहिए जो डाइजेशन आपका बहुत ज़्यादा आसान करेगा। This is not the reality. Culturally ज़माने में माओ को इतने सारे बच्चे होते थे तो उनके पास उतना समय ही नहीं होता था कि वो बैठ के छोटे-छोटे बाइट करके अच्छे से चबा चबा के खा सके। ये हमारे ग्रैंड parents घर पे बोलते हैं कि ये जो पतला पतला खाने का थेरी है वो वहाँ से आया कि ठीक है फटाफट सब चीज़ें मिक्स कर दो, पतला पतला कर दो और पी जाओ, बिकॉज माँ का एटलीस्ट न्यूट्रिशन कॉम्प्रोमाइज़ नहीं होगा। हम लोग के पास टाइम होता है, छोटे छोटे बाइट लो, छोटे छोटे बाइट लेके खाना खाओ और अच्छे से चबा के खाओ। Bakery item, yes, bread, bun, bun maska, pav, nankhatai, खारी, ये जो सब चीज़ें हैं ये आप लोग को अवॉइड करनी है। Lot of bakery products have got yeast, उसके साथ उसमें बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर होता है जो आपके डाइजेस्टिव सिस्टम के लिए भी बहुत अच्छा नहीं है। उसके ही साथ न्यूट्रिशियस फूड जो आप लोग खा रहे हो उसका एब्जॉर्प्शन भी हैम्पर करता है। And third which is a very very bad thing, काफ़ी सारे बेकरी आइटम में ट्रांस फैट्स मतलब वनस्पति घी होता है जो आपके बॉडी के लिए बिल्कुल भी अच्छा नहीं है, तो आप लोग को ध्यान में रखना है। टू मच ऑफ डेजर्ट्स और शुगरी फूड जैसे डोनट्स, केक्स, पेस्ट्रीज और श्रेया मिठाई जब तक मैं नहीं खाऊँ तब तक तो मेरा खाना ही नहीं पचता है।
घर वाले दिन में दो तीन बार खीर बना के देते हैं, जितना मीठा खाओगे उतना बहुत ज़्यादा अच्छा। Again all of you remember, too much sugar अगर आपकी बॉडी में घूमता है तो वो बाकी हर सिस्टम का काम डिले करता है और अफेक्ट करता है। उसके ही साथ अगर बॉडी में टू मच शुगर है तो न्यूट्रिएंट का एब्जॉर्प्शन भी हैम्पर करता है। उसके ही साथ वो अननेसेसरी वेट गेन का भी एक रीज़न बन सकता है। तो टू मच शुगर अवॉइड करो। लोगों को जब हम लोग बोलते हैं टू मच शुगर मत लो तो लोग गुड़ पे शिफ्ट हो जाते हैं। इट्स नॉट लाइक दैट गुड़ में से कुछ भी शुगर नहीं मिल रहा है। तो आप लोगों को ध्यान में रखना है कि too much sugary food you will have to avoid, specially इस समय में। नेक्स्ट थिंग, कोई भी ऐसा आइटम जिससे मदर को एलर्जी है। सी, जैसे एलर्जिक फूड, कुछ लोग अंडे को लेके एलर्जिक होते हैं, कुछ लोग किसी स्पेसिफिक फूड आइटम को लेके एलर्जिक होते हैं। अगर आपको एज अ मदर किसी चीज़ से एलर्जी है तो आपको वो ध्यान में रखना है और आपके ब्रेस्ट फीडिंग के जर्नी में नहीं खाना है। सी क्या हो जाएगा, एक तो ऑलरेडी आप दस चीज़ों के साथ साथ में सेटल होने की कोशिश कर रहे हो, उसके साथ अगर कोई ऐसा चीज़ खाओगे जिससे आप एलर्जिक हो तो आपका पूरा जो कैलकुलेशन है वो सब कुछ डिस्टर्ब हो जाता है। नेक्स्ट चीज़, excessive coffee and tea intake. Basically caffeine, does it have effect on a breast milk Shreya? Yes it does. Too much of tea, yes it will have effect. Too much का मतलब क्या है, दो कप से ज़्यादा मत पियो, कप साइज छोटा होना चाहिए। स्पेशली कॉफ़ी टी ऐसी चीज़ें रात के समय मत पियो, जब भी वो आपको अलर्ट कर देगी, बिकॉज नहीं श्रेया नींद नहीं हो रहा है, मैं जगह रहने के लिए कॉफ़ी चाय पीती हूँ। अभी के लिए तो आपको वो जगह रख लेगा, बट लॉन्ग टर्म पे वो आपको काफ़ी ज़्यादा हार्म करेगा। तो too much coffee, too much tea has to be avoided. Last item जो कंपलसरी अवॉइड करना है इज एक्सेसिव घी। कई सारे लोग ऐसा बिलीव करते हैं कि गाय का घी कितना भी खाओ फर्क नहीं पड़ता है, भैंस का घी खाओ तो मोटापा बढ़ता है। It's not like that. Ultimately वो फैट है, फैट लिमिटेड क्वांटिटी में खाओगे, आइडियली बोलते हैं 45 gram of fat per day आपके लिए अलाउंस है। 45 ग्राम मतलब पकड़ लो आपके तेल और घी मिला के 5 टीस्पून, आपके पोहा खाने के जो चम्मच होते हैं वो 5 चम्मच, इतना फैट्स आपको अलाउड है आपका तेल घी बटर मिला के। फैट जैसे ही एक्सेसिव हो जाएगा उसको बॉडी खुद का फैट बना देगी and unnecessary weight gain will start, जिसका भी जरूरत नहीं है। सो मदर्स, ये 10 चीज़ें अगर आप breastfeeding mother हो तो आपको कंपलसरी अवॉइड करना है, जिससे आपका ब्रेस्ट फीडिंग का जर्नी बहुत ज़्यादा स्मूथ होगा और आप भी बहुत अच्छे से रिकवर कर पाओगे। Breastfeeding mother का रिकवरी डाइट या Fast recovery diet ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। हम लोग नेक्स्ट वीडियो करेंगे जहाँ पे हम लोग बात करेंगे टॉप टेन फूड जो breastfeeding mother ने लेने चाहिए उसके फास्टेस्ट रिकवरी के लिए। अभी के लिए इतना ही। अगर आपको हमारे वीडियोस अच्छे लग रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और कमेंट बॉक्स में लिख के हमें ज़रूर बताना आपको ये पर्टिकुलर वीडियो कैसा लगा। Have a great time and bye.